नमस्कार, मैं रौनक शुक्ला, Prime News24 में आपका स्वागत है। खबर महाराष्ट्र सरकार को लेकर है। महाराष्ट्र में शिवसेना, एनसीपी व कांग्रेस फेल, बीजेपी पास। बीजेपी के देवेंद्र फडणवीस होंगे मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री होंगे अजित पवार। महाराष्ट्र में एक बार फिर बीजेपी का पलड़ा भारी रहा है। अजित पवार ने बीजेपी को समर्थन दिया और अब होंगे देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एवं अजित पवार होंगे उप मुख्यमंत्री। महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी ने दिलाई शपथ। वहीं शिवसेना ने पुत्र मोह में बाला साहब ठाकरे का सपना छोड़कर कांग्रेस से गठबंधन करने का प्रयास किया, लेकिन शिवसेना की हार हुई। वहीं महाराष्ट्र की जनता ने जिस बाला साहब ठाकरे ने अपने हिंदुत्व के लिए अपना ओहदा तक छोड़ दिया, वो हिंदुत्व के लिए राजनीतिक क्षेत्र में नहीं गए, लेकिन उद्धव ठाकरे राष्ट्र प्रेम छोड़ राजनीति में कांग्रेस से मिले और उनकी सभी शर्तें भी मान ली। बाला साहब ठाकरे का सपना तोड़कर कांग्रेस से गठबंधन करने का प्रयास किया, लेकिन फिर भी शिवसेना को हार का सामना करना पड़ा। इसी बीच अजित पवार ने बीजेपी को समर्थन देकर देवेंद्र फडणवीस को मुख्यमंत्री की दावेदारी दी। आज 23 नवंबर 2019 को महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी जी ने देवेंद्र फडणवीस को मुख्यमंत्री एवं अजित पवार को उप मुख्यमंत्री की शपथ दिलाई। कई दिनों की लंबी राजनीतिक अटकलों के बाद आज विराम मिल चुका है। इसी बीच शरद पवार ने इसकी जानकारी नहीं होना बताया। वहीं कांग्रेस, एनसीपी, शिवसेना को हार का मुंह देखना पड़ा। देश की जनता को शिवसेना ने यह स्पष्ट कर दिया कि राजनीतिक फायदे के लिए उद्धव ठाकरे अपने पिता व अपने उसूलों को भी दांव पर लगा सकते हैं। आज श्री कृष्ण द्वारा सतयुग में कही गई बात सत्य हो गई, जिसमें पुत्र मोह में धर्म को छोड़ दिया, उसकी पराजय निश्चित है। अभी भी शिवसेना व एनसीपी द्वारा कई अटकलें लगाई जा रही हैं, लेकिन विजय तो धर्म और राष्ट्रीय प्रेम की ही होनी है। Prime News24 से ब्यूरो रिपोर्ट, दिल्ली।